Paper analysis का आज जो पार्ट ले रहे हैं वो पार्ट सेकंड मानेंगे, क्योंकि JNU के लिए वेक्टर, जो वेक्टर टॉपिक था हम लोग पहले कंसीडर कर चुके हैं, आज उसका सेकंड पार्ट है। पहले वाले पार्ट में हम लोगों ने शुरुआत से 2004 से क्वेश्चंस कंसीडर किए थे, आज आगे वाले क्वेश्चंस को कंसीडर करेंगे 2000, बेसिकली 2012 जो जैसे लिखा गया है 2012 JNU में वेक्टर टॉपिक ले रहे हैं। यहाँ पे लिख देते हैं टॉपिक कंसीडर कर रहे हैं वेक्टर, उसका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे ले रहे हैं। क्वेश्चन को इत्मीनान से पढ़ेंगे। क्वेश्चन थोड़ा सा आपको लेंदी लग रहा है, बट क्वेश्चंस एग्जाम में जो आए हुए हों, आप चाहे वो लेंदी हो चाहे जैसे भी हो, अगर हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं तो आपको वो देखने पड़ेंगे, ध्यान देने पड़ेंगे और हमें डिस्कस कराना है, तो बने रहिए। पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, फिर आगे सोल्यूशन देते हैं। A particle acted by a constant force, forces हैं, दो फोर्सेस हैं जिनका पोजीशन वेक्टर दिया गया है, is displaced from the point this points to the point this, where ijk are the unit vector along x, y, z axis respectively, then the total work done by the forces is। देखिए कभी कभी क्या होता है कि जब क्वेश्चंस एग्जाम में आता है तो क्वेश्चन में थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज कर देते हैं, जिससे वो करते हैं कि बच्चे को एक प्रेशर, जो एक मानसिक तनाव, एक दबाव से गुजर रहा है, तो जो क्वेश्चन आप एग्जाम में दे रहे होते हैं और जो क्वेश्चन कुछ बुक्स में होते हैं तो बुक्स की लैंग्वेज को थोड़ा मॉडिफाइड करते हैं। जैसे कि यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफाइड किया गया है, यूनिट वेक्टर को इस फॉर्म में दिया गया है, तो हो सकता है थोड़ा सा आप कंफ्यूज हों, क्वेश्चंस की लेंथ बढ़ा दी गई है, बट बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि ऐसा क्वेश्चंस कभी देखा नहीं है। अभी सोल्यूशन देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। वर्क डन का ये क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी है। देखते हैं सोल्यूशंस आगे वाले पार्ट में। तो क्वेश्चन होपफुली आपने पढ़ लिया होगा, इतना से आप अगर नहीं पढ़ा है फिर से ध्यान दें। यहाँ पर दो फोर्सेस दिए गए हैं जिनके पोजीशन वेक्टर रिस्पेक्टिवली ये दिए गए हैं। इनको आप ऐसे लिख सकते हैं 4i plus j minus 3 के, जैसा कि ऑलरेडी डिस्कस करते चले आए हैं कि आप उनको पॉइंट्स फॉर्म में भी ले सकते हैं या कंपोनेंट I जे के फॉर्म में भी ले सकते हैं। तो इस फॉर्म में लिया गया। जब भी वर्क डन कैलकुलेट करते हैं, वर्क डन है कि किसी भी पार्टिकल हो, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, जब आप उस पर कोई बल लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं, अगर पार्टिकल की स्थिति चेंज होती है, यानी उसमें डिस्प्लेसमेंट आया, तो यानी कि बॉडी ने काम किया है। अगर पोजीशन चेंज हुई है, पोजीशन किसी ना किसी एक्सटर्नल फोर्स की वजह से चेंज हुई होगी, तो पोजीशन चेंज होना एक्सटर्नल फोर्स की वजह से उसको बोलते हैं वर्क डन। तो वर्क डन में आपका फॉर्मूला है F dot D, यानी कि टोटल F force निकालेंगे तो दो फोर्स काम कर रहे हैं, दोनों का एडिशंस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 7i 2j और -4k। अब हमें करना है डिस्प्लेसमेंट। तो बॉडी इनिशियली कहाँ पे थी, आप क्वेश्चन पढ़ लें, ए पॉइंट पे थी, एक्सटर्नल फोर्स लगाए गए, वो बॉडी मूव करके कहाँ आ गई, बी पे, ठीक है। धक्का दिया गया, जो भी किया गया होगा, मशीनरी है कुछ भी है, उसको वहाँ पर उठा के यहाँ पे रखा गया। तो इनिशियल पोजीशन ये थी और फाइनल ये थी। तो कभी भी जब हम डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकालते हैं, डिस्प्लेस बॉडी ए से बी हुई तो विस्थापित हुई है, ए बी वेक्टर है, ओ बी माइनस ओ ए मतलब फाइनल माइनस इनिशियल। तो फाइनल माइनस इनिशियल देखिए, इसी को डी वेक्टर बोल रहे हैं, ए बी वेक्टर जो है वो ये आ गया। सिंपल एफ डॉट डी करेंगे, करने वाले हैं आपके सामने। डॉट करते हैं तो आई का आई से इफेक्ट आएगा, 28 आ जाएगा। कैलकुलेशन आपका सही है, मुझे लगता है इतना तो आपको आता ही होगा, इससे ज़्यादा आता है बेसिकली। 4 आ गया और प्लस 8 आ गया। कैलकुलेट आप कर लें सिंपल, 40 यूनिट्स। एक वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, जिस जो लेंथ भी स्केलर है तो वर्क भी एक स्केलर है, तो यूनिट्स के साथ आएगा। यूनिट का मतलब जूल है, आपने पढ़ा होगा आगे, फिजिक्स की बात है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट, उसको भी कंसिडर करेंगे। 2012 के सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करना है। JNU MCA बताते चले, JNU MCA में वेक्टर एक टॉपिक को हमने लिया है, टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसका सेकंड पार्ट देख रहे हैं, आगे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं डिस्कस करने वाला नहीं हूँ, आंसर केवल बता दे रहा हूँ। सीधे आंसर π/3 है। आप पीछे वाले हमारे JNU के पार्ट 1 में ये देख सकते हैं, निमसेट में बहुत काफ़ी बार आया है, 2008 में JNU में आया है, 2008 और 2012 यानी कि 4 साल के गैप में दोबारा आया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी आ सकता है, आप इसका सोल्यूशन देख लें। आगे देखते हैं, नए क्वेश्चन को कंसीडर करेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर आप देख लें, π/3 है, जैसा कि हमने यहाँ सर्कल किया है, और ये 2008 में क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे पहली बात है कि 2008 का हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पार्ट 1 में, फिर भी थोड़ी सी हिंट आपको देते हैं, थोड़ा सा हिंट देंगे, आप नेक्स्ट स्टेप में आप देखें कि कैसे लगा सकते हैं, थोड़ी आपकी हेल्प कर रहे हैं हम, ठीक। तो थोड़ी सी हिंट जो हमने दी है, आप इस तरीके से इसको लिख लेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करने के बाद ये फॉर्मूला आपको पता ही होगा, mod of c square, cos theta में निकालना है। तो देखो हमने सीधे इस चीज़ को इधर ले गए हैं और इसको यहाँ डिवाइड किया। अभी भी मुझे याद है कि शायद ये विदाउट हमने कैलकुलेशन याद है कि ये 15 बना था लास्ट वाले वीडियो में, और ये 2 × 15 बना था, तो ये 1/2 आंसर है। कॉस थीटा की वैल्यू 1/2 आपको पता ही होगा, 60 डिग्री, 60 मतलब π/3। आंसर सी मैच हो गया, टैली हो गया। आपको कैलकुलेशन केवल करना है, कैलकुलेशन आप कर लीजिए, आपको हिंट दिया गया, शायद आप पीछे वाले बैक वाले वीडियो को ना देखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस हो जाए, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन का आंसर दिया है, ठीक। हो सकता है कि ये क्वेश्चन जो कंसीडर कर रहे हैं बहुत आपको टिपिकल लगे, टेढ़ा सा लगे, और हम लोग डिस्कस करेंगे, बहुत ही ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है, क्वेश्चन को आसानी से पढ़ लें। Vector and vector B are unit vector. कभी भी वेक्टर में आप कोई भी क्वेश्चन करते समय हर एक चीज़ को नोट करते जाएं, जैसे कि vector A vector B unit vector है, तो यहाँ कहीं ना कहीं मॉड ए और मॉड बी इक्वल टू 1, या कहीं ना कहीं इस तरीके की इंफॉर्मेशन, जैसे ए डॉट ए आएगा तो मॉड ऑफ ए स्क्वायर लिखेंगे और उसको हम 1 से रिप्लेस करेंगे। नोट डाउन करते हैं हर एक बात को। तो हमने इतनी बात को पढ़ा और इस बात से हमने कंक्लूड किया कि ये इंफॉर्मेशन यूज कहीं होगी। Then the vector this are parallel to the vector. तो देखिए वेक्टर को पैरेलल कैसे प्रूव करते हैं, जरा हम देख लेते हैं पैरेलल कैसे प्रूव करते हैं। वेक्टर ए और लैम्डा टाइम्स वेक्टर बी, अगर हमने लीनियर कॉम्बिनेशन ऐसा दिखा दिया कि वेक्टर ए 2 गुना है वेक्टर बी के, वेक्टर ए 3 गुना vector B, vector A lambda times B के है, तो वेक्टर ए और वेक्टर बी एक दूसरे के पैरेलल होंगे, समांतर वेक्टर होंगे, उनकी डायरेक्शन एक जैसी होगी, लेंथ में अंतर होगा। पैरेलल, कोलिनियर, कोप्लेनर, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होते हैं, इनके बारे में समझना बहुत ही जरूरी है। बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ऑप्शंस पे एक नज़र डालेंगे, ऑप्शंस जो टैली होगा बाद में देखते हैं। सॉल्यूशंस पे देखिए, हमने यहाँ पर जो कंसीडर किया गया वेक्टर उसको दोबारा से उतारा है। सिंपल है, यहाँ पर वेक्टर ए कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे क्रॉस है, ना कोई मिसप्रिंट किया गया ना कोई ऐसा है कि हमने ध्यान नहीं दिया, ये दोनों हमारे क्रॉस प्रोडक्ट है और यहाँ पे प्लस है। सिंपल है, डिस्ट्रीब्यूट होने जा रहा है। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब इस वाले वेक्टर से इसका क्रॉस हो जाएगा, यहाँ पे किया गया, और इस वाले वेक्टर का इससे क्रॉस किया गया। इतना से इसको समझे। अब इस चीज को, ये vector triple product, vector triple product यानी तीन वेक्टर का ट्रिपल प्रोडक्ट किया गया है। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट दो अलग अलग बातें हैं। तो यहाँ पर हम लोग वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट को साइड में यहाँ पर दर्शाया है कि A cross B cross C। अगर आप बिल्कुल इनिशियल हैं, हो सकता है कि आपको वो चीज़ भूल गए हो, तो हमें रिमाइंड करा दें कि पहले वाले वेक्टर को 1, दूसरे वाले वेक्टर को 2, तीसरे वाले वेक्टर को 3, 1 2 3 दे देते हैं। और एक फॉर्मूला बनाया गया है 132 माइनस 123। कहने का मतलब जहां जहां जिसको दिया गया, देखिए 1 की जगह क्या है ए वेक्टर, 3 की जगह सी है, तो ए डॉट सी ब्रैकेट में और बी वेक्टर ऐसे आ गया, माइनस ए डॉट बी और C. Scalar vector triple product को कैसे डिफाइन करते हैं, किस तरीके से फॉर्मूले को लगाएंगे, वो यहाँ लिखा है, जिससे कि आप यहाँ पर सहज तरीके से, आसानी तरीके से इसको समझ पाएँ। 123 तो 132 माइनस 123, देखिए 132, ध्यान देते रहें भाई, बहुत ज़्यादा डीप में, बहुत ज़्यादा ऐसा तो नहीं लग रहा कि बताते चले, आपको ध्यान देना पड़ेगा, आपकी हेल्प ले किया जा रहा है। सारे स्टेप्स, ये सारी बातें बताई गई इधर उधर, इसलिए बताई गई कि आप पीछे वाली बातों को भी रिपीट कर पाएँ, समझ पाएँ। सिंपल एक फार्मूला लगा दिया गया, यहाँ पर स्टेप रोका गया है, इसलिए रोका गया कि आपके सामने चीज़ों को करें हम। देखिए तो आपने होपफुली फार्मूला लगा दिया होगा 132, तो 132 123 ऐसे आगे यहाँ पे भी किया गया है। अब वेक्टर ए इसके साथ आ रहा है और वेक्टर ए इसके साथ आ रहा है, दोनों के एक साथ लेते हैं, तो यहाँ यहाँ वेक्टर ए कॉमन ले लिया गया, B dot B mod of B square A vector, ये साथ में ले लिया गया, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट साथ में ले लेंगे। ए डॉट ए और बी डॉट ए, तो माइनस कॉमन हुआ तो A dot A mod of A square ये आ गया, और प्लस बी डॉट ए या ए डॉट बी कुछ भी हो सकते हैं, बराबर होते हैं। अब mod of A square mod of B square कितने दिए गए हैं, क्योंकि A dot A mod of A square, B dot B mod of B square, ये यूनिट वेक्टर है तो कितना आएगा 1, तो ये 1 आ गया, यहाँ पर ये भी 1 आ गया। तो देखो 1 प्लस ए डॉट बी और ये भी 1 प्लस ए डॉट बी बताया गया था, अगर नहीं पता है ए डॉट बी और बी डॉट ए क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो 1 plus A dot B common ले लिया। अब ये देखो क्या बचा, Vector A minus vector B। देखो ये वेक्टर है, vector A minus vector B vector है, और ये ए डॉट बी एक नंबर बन गया, 1 जोड़ने से ये नंबर बन गया। तो ये वेक्टर किसके बराबर आ गया, lambda times vector A minus vector B। मतलब ये तो एक स्केलर है, वैल्यू है, तो ये किसके समांतर हो गया, ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन, ए ऑप्शन। ठीक है, ए ऑप्शन इसका सही है। ध्यान दें, समझें, इस क्वेश्चन से डरे नहीं, और जब भी आए तो फियरलेस, बिल्कुल एकदम निसंदेह आप A minus B vector option को टिक करें। किसी भी एग्जाम की तैयारी जब भी आप कर रहे होते हैं उसके पेपर्स और पेपर्स का डिस्कशन, उसका एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। JNU के पेपर्स को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। JNU के पेपर का डिस्कशन का उद्देश्य केवल और केवल आपको मोटिवेट करना है, इनकरेज करना है। इस क्वेश्चंस के सहारे आप पेपर्स को उठाएं, एनालिसिस करें, पेपर्स आप लगाएं। आपका भी एक काम है कि फीडबैक जरूर दें। आप पेपर्स के सॉल्यूशंस, पेपर के क्वेश्चंस का तरीका, इन सबको देखकर आप बताएं कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या अपडेशन हो सकता है। अगर ऐसा लगता है कि हो सकता है तो ज़रूर आप फीडबैक दें, ज़रूर बताएं कि कौन सी बात आपको सही लग रही है, किस दिशा में और बढ़ा जाए, क्या प्रयास किए जाएं। सारे आपके एंगल हैं, आप उस एंगल से जज करिए। बहुत अच्छी बात होगी जब आप कन्वर्सेशन में आएंगे। मुझे पता है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कन्वर्सेशन में रहते हैं प्रॉपर, वो हमारे साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं व्हाट्सएप के थ्रू, बट व्हाट्सएप आप मैसेज करते हैं बट मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ। इसका ये भी मतलब नहीं कि बहुत बिजी हूँ, मेरे पास समय नहीं है, बट मुझे लगता है कि जहाँ पर जिस चीज़ के लिए आपको बनाया गया, जैसे कि स्टूडेंट्स कोचिंग में आते हैं तो कोचिंग तक सीमित होना चाहिए। जो स्टूडेंट्स यूट्यूब पर हैं तो वो यूट्यूब पर सीमित रहें। फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर बात करने से ना तो आपका फ़ायदा होगा और ना ही मेरा फ़ायदा। मुझे लगता है कि अगर व्हाट्सएप चलाते हैं, आप मुझे मैसेज करते हैं, तो इसका मतलब है कि आप बहुत सारे ग्रुप में भी इंटरेक्ट रहते होंगे, और ग्रुपबाजी जहाँ पर भी हो खराब ही होती, आप समझ गए होंगे मेरा इशारा। खैर, इंपॉर्टेंट बात जो भी आप शेयर कर सकते हैं, और आप यहीं पर मुझे लगता है सीमित रहें। आपका एक दायरा है, स्टूडेंट का एक हमेशा एक दायरा होना चाहिए, आपका लिमिटेशन है और कंसंट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। यूट्यूब पे हम पढ़ाने का मेरा रीज़न ये नहीं है कि आप फेसबुक व्हाट्सएप सब चलाते रहें, मैं इस बात को अप्रिशिएट बिल्कुल नहीं करता हूँ। डिसिप्लिन आपके अंदर होना चाहिए, ये ज़रूर दिखना चाहिए। तो जो मैं डिलीवर कर रहा हूँ, आपको लगता है कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर बताइए। मेरा केवल उद्देश्य ये नहीं है, मेरा उद्देश्य ये भी नहीं कि आप वीडियोज़ के हिट किए जाएँ, व्यूज़ बढ़ाए जाएँ, इस टाइप की फर्जी बातों पर मैं कभी भी भरोसा नहीं करता हूँ। और मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा सीरियस हो गए हम लोग। खैर, thank you. एक नए मैसेज के साथ और नए टॉपिक के साथ आएंगे।